देखिए, आज हमने Sooji ka upma बनाकर तैयार किया है। एकदम दानेदार खिला खिला Sooji ka upma बनकर तैयार हुआ है। आप इसे सुबह के नाश्ते में खाइए, बच्चों की छोटी मोटी भूख के लिए तो बिल्कुल परफेक्ट है। अगर घर में कोई पेशेंट है तो आप उसे दीजिए, बहुत ही हल्का सा भोजन है ये, झटपट से बनकर तैयार हो जाता है। हम सबसे पहले upma premix बनाकर तैयार करेंगे, जिसे आप एक बार बनाकर पूरे दो से तीन महीने आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। और जब भी आपको Sooji ka upma बनाना हो तो झटपट से Sooji ka upma बनाकर तैयार कर सकते हैं। सारी टिप्स आगे शेयर करेंगे हम वीडियो में आपके साथ। हेलो दोस्तों, मैं लता पटेल स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल cookwithlatapatel में। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलिए बनाते हैं झटपट से बनने वाला Sooji ka upma. Sooji ka upma बनाने के लिए सबसे पहले हम कढ़ाई में डालेंगे एक बड़े चम्मच तेल। आप तेल की जगह घी का भी यूज़ कर सकते हैं, घी से भी उपमा बनाकर तैयार कर सकते हैं। तेल के गर्म होते ही हम इसमें डालेंगे एक चम्मच राई, एक चम्मच जीरा डालेंगे। राई और जीरा चटक गए हैं तो अब हम इसमें डालेंगे, ये हमने सूजी लिया है, एक कप सूजी लिया हमने, इसे डाल लेते हैं। अब मिलाते हुए सूजी को हमें भूनना है। सूजी आप कोशिश करिए कि बारीक वाली लीजिए, ज़्यादा मोटी सूजी नहीं लीजिए, जो मीडियम टाइप की आती है ना वैसी वाली सूजी लीजिए आप। देखिए इस तरह से चलाते हुए इसे भूनना है, लगभग दस से बारह मिनट या पंद्रह मिनट भी लग सकते हैं। गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम रखना है, हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी नहीं भूनिए, इस बात का ध्यान रखिए। अगर आप हाई फ्लेम पर सूजी को भूनेंगे तो इसका कलर तो चेंज हो जाएगा, लेकिन ये अंदर से कच्ची रह जाएगी और फिर आपका उपमा भी दानेदार नहीं बनेगा। इसलिए इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरह से भूनना है, लगातार चलाते हुए। जितनी अच्छी तरह से आप सूजी को भूनेंगे उपमा उतना ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनकर तैयार होता है। तो देखिए लगभग दस से बारह मिनट हो चुके हैं, लगभग पंद्रह मिनट हो गए हैं हमें सूजी को भूनते हुए। सूजी अच्छी तरह से भून चुकी है, इसका कलर देखिए आप, कलर भी चेंज हो चुका है। तो ये हमारा upma premix बनकर तैयार हो चुका है। मार्केट में इसी तरह से upma premix मिलता है, बस इसमें कुछ सब्जियां डाल दी जाती हैं और इसी तरह से प्रीमिक्स बनाकर तैयार किया जाता है। इसे आप फ्रिज के बाहर लगभग एक महीने तक रख सकते हैं, एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। और फ्रिज के अंदर आप इसे दो से तीन महीने आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी उपमा बनाने का मन हो तो बस फटाफट से निकाल कर आप इंस्टेंट उपमा बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो इसे अब हम निकाल लेते हैं। और देखिए अब इस कढ़ाई में हमने एक चम्मच तेल और डाला है। तेल गर्म हो चुका है तो हम इसमें डालेंगे, ये हमने एक बड़े साइज़ के प्याज को छोटे टुकड़ों में कट करके ले लिया है, इसे डाल लेते हैं। साथ ही में हमने हरी मिर्च भी कट करके ली है। चार से पाँच हरी मिर्च को हमने छोटे टुकड़ों में कट करके ले लिया है, इसे डाल लेते हैं। और ये हमने करी पत्ता लिया है। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेते हैं और लगभग एक मिनट के लिए हमें सारी चीज़ों को पकाना है। बहुत ज़्यादा देर नहीं पकाएंगे, इनका हमें कलर चेंज नहीं करना है, बस एक मिनट के लिए इन्हें पका लेते हैं। देखिए सारी चीज़ों को हमने पका लिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे कुछ सब्जियां। ये हमने गाजर को छोटे टुकड़ों में कट करके ले लिया है। साथ ही में हमने एक बड़े साइज़ के आलू को भी पतले पतले स्लाइस में कट करके लिया है। सब्जियां आप इसमें अपनी पसंद के हिसाब से डाल सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो और जो भी आपको पसंद हो। चाहे तो आप इसमें शिमला मिर्च डाल लीजिए, बीन्स डाल लीजिए, जो भी आपको पसंद हो। साथ में हम इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक, एक चम्मच से थोड़ा कम है। अच्छी तरह से मिला लेते हैं और सब्जियों को अब हमें पकाना है। नमक डालने से सब्जियां जल्दी से गल जाती हैं। सब्जियों को हमें पूरी तरह से पकाना है, जब तक ये पूरी तरह से सॉफ्ट न हो जाए, पक न जाए, तब तक इन्हें चलाते हुए पकाएंगे। देखिए सारी सब्जियां सॉफ्ट हो चुकी है, आलू भी अच्छी तरह से पक गए हैं। गाजर में थोड़ा सा क्रंच है तो वो रहना चाहिए, पूरी तरह से गाजर को नहीं पकाना है, इसलिए हमने गाजर और आलूओं को साथ में डाला है। गाजर को पकने में थोड़ा सा ज़्यादा समय लगता है, आलू थोड़े जल्दी पक जाते हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे, ये हमने टमाटर लिया है, टमाटर को भी हमने छोटे टुकड़ों में कट करके ले लिया है। साथ में हम थोड़ा सा नमक डालेंगे, हमने पहले भी नमक डाला है इसलिए नमक बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। और थोड़ा सा इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे ताकि उपमा का अच्छा सा कलर आए। वैसे हल्दी पाउडर आप स्किप कर सकते हैं, अगर आपको उपमा में हल्दी वाला कलर नहीं चाहिए तो आप हल्दी नहीं डालिए, हल्दी पाउडर नहीं डालिए। अब सारी चीज़ों को एक बार फिर से मिला लेते हैं और लगभग एक से डेढ़ मिनट के लिए हमें पकाना है ताकि टमाटर थोड़े सॉफ्ट हो जाए। देखिए टमाटर डालने के बाद हमने एक से डेढ़ मिनट के लिए सारी चीज़ों को पकाया है। टमाटर भी थोड़े गल चुके हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे ये जो हमने सूजी का प्रीमिक्स बनाकर तैयार किया था, जो सूजी को भूनकर हमने तैयार करके रखा था ना, इसे डाल लेते हैं। अब सारी चीज़ों को एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, मिला लेना है। देखिए सारे मसालों और सब्जियों के साथ हमने सूजी को अच्छी तरह से मिला लिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे पानी। पानी हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है और थोड़ा-थोड़ा करके डालना है। इकट्ठे से आप इसमें बहुत ज़्यादा अगर पानी डाल देंगे तो जो आपका उपमा है वो गीला बनेगा, खिला-खिला नहीं बनेगा। इसलिए पानी आपको दो बार डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके। एक बार डालने के बाद हमने इसे मिलाया है, हमें लग रहा है कि थोड़े से पानी की और ज़रूरत है तो थोड़ा पानी इसमें और स्प्रिंकल कर देंगे और फिर से सारी चीज़ों को एक बार मिला लेते हैं। बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है उपमा को बनने में, झटपट से बनकर तैयार हो जाता है। अगर आपके पास upmaprimix रखा है तो आप इसे 10 मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं।
देखिए कितना दानेदार बना है, एकदम खिला खिला Sooji ka upma और दाना दाना अच्छी तरह से पक गया है, सब्जियां भी अच्छी तरह से पक चुकी है। तो ये हमारा Sooji ka upma तैयार है सर्व करने के लिए। आप इसे गर्मा गर्म सर्व करिए, ये सबको बहुत पसंद आएगा और बहुत इजी रेसिपी है, बहुत कम मसालों के साथ और झटपट से बनकर तैयार हो जाती है। तो ट्राई ज़रूर करिएगा सूजी के उपमा की इस रेसिपी को। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो, रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो मिलते हैं नए रेसिपी वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।